बिसमें लहरा मादराहिम, इस वीडियो के अंदर मैं आपको गाइड करूंगा जो हमारी वेल्ट स्टेटमेंट होती है, टेक्स रिटर्न जब हम फाइल करते हैं, इंकम टेक्स रिटर्न, तो उसके अंदर रिकॉंसिलेशन ऑफ नेट असेट्स लास्ट अप होता है, उसमें रिकॉंसाइल अमाउंट जो होती है, यह आजाती है कई दफ़ा, जब आप अपना डेटा सही तरह से एंटर नहीं करते, तो इसको जीरो किये बगएर अगर रिटर्न अप जमा करवाते हैं, तो आपको नोटिस आ जाता है, कि यह आपकी वल्टी की निशान दही है, कि यहा पर क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए, तो अन्रिकॉंसाइल अमाउंट को इस वीडियो के अंदर में आपको एक्सपैंसिज के जरीए, जो है, जीरो करने का तरीका कार बताऊंगा, ठीक है, यह दो तरीका कार इसके होते हैं, एक एक्सपैंसिज से आप इसको डिल कर स ठीक है जी तो यहां पर हम देखते हैं सबसे पहले आपने अपनी income को यह मैं करके दिखाता हूं आपको Tax Chargable Payments में मैंने मसला में एक income एड की है अपनी इस यह के लिए दो हजार वाइस लिए टेक्स चार्जेबल पिएमेंक को उपन करें आप और इसमें उपन करके ये फानल फिक्स्ट मिनिमुम आवचे इसमें नीचे जो सब एड़ है मेरा पर्रिक्लीर 7B उसमें बैंक की मैंने इंकम एड़ की है एक लाख रुपए और टेक्स जो गटा है उस पे तीस हजार पर है तो ये टेक्स जो है ये रिसीव के ऑपर लिखा हुआ है जो प्रूफ होता है उसके उपर लिए जो income एक लाकर र्पए होती है नमबर वन चीज़ ये है कि ये टेक्स येर की इंटुम होती है ठीक है टेक्स येर क्या है 2022 और टेक्स येर ये कौन सा होता है 2020 के आखरी छे मीने 2022 के पहले छे मीने ठीक है ये पूरा टेक्स ये कहलाता है छे मीने आखरी 2021 के और पहले छे मीने 2022 के तो ये जो इंकम होती है ये टेक्स कटने से पहले की होती है इसको आपने बाद वाली इंकम नहीं लिखनी इस वज़ाए ये होती है कि ये जो टेक्स यहाँ पहले वाली ठीक है यह याद रखना है आपने यहां पे mistake नहीं करनी tax कटने से पहले वाली income हमेशा add कर ठीक है जी अब जलते हैं expenses की जाने तो यहां से नीचे wealth statement में मैं open करता हूँ expenses को personal expenses और यह main head personal expenses का sub head इसके अंदर यह सारे के सारे हैं ठीक है 10-12 जो नीचे दिये हूँ तो इसमें देखे मैंने taxes में 30,000 पर एड कर दिया तो यह main head में भी show होगा और sub head में भी show होगा यह हर जगा इसी तरह यहां पे जो अब income tax return जमा करवाते हैं तो दो दो दोफा amounts show होगी इससे अब में confused नहीं होना यह main head होता है जो bold में लिखा हुआ है ठीक है यह 7089 bold में है और यह bold में नहीं है यह sub heads होते हैं जब sub head में एंटर करके calculate का बटन प्रेस करेंगे तो main head में भी amount show हो रही है अब expenses कितने हैं मैंने total add गी है 30,000 पर अब आप आजए है personal assets के उपर personal assets को जब मैंने open किया तो यह पिछले 2021 के tax year के assets show हो रहे हैं जिसमें bank के अंदर 9,000,000 की amount थी और cash के अंदर 1,000,000 की amount मेरी थी 2021 में इसको मैंने अब कर दिया update ठीक है तो मैंने bank में अपने देखी तो मेरे पास statement show कर रही के 8,000,000 और 40,000 पर मेरे पास 30,000,000 2022 पे tax year close होने की date पे मौजूद हैं तो वहां से मैंने देख के 8,000,000 और 40,000 यहां add कर दिये और cash में 1,000,000 मैंने दिया क्यूंकि cash कम है sure नहीं के मेरे पास कितना है अभी ठीक है तो मैंने 1,000,000 और 40,000 यहां पर यहां पर एक लाग तो यह बन गया 9,000,000 और 40,000 अब जब मैं reconciliation of net assets को जाता साथ हजार से degrees कर गया है पिछले net asset previous year में एक लाग रुपए थे और current year में 9,40,000 रुपए बन गया और 60,000 से degrees हो गया अब इसमें क्या heads है इसमें तीन heads है inflows है inflows के अंदर यह सारे आते हैं main head जो है outflows है outflows के अंदर चार चीज़ें आती हैं और ति और unreconcited amount है यह चार ती main head में main है ठीक है उपर वालों के बाद ठीक है जी अब इसमें inflows में देखें एक लाग रुपए income है दो दफ़ा शो हुआ है लेकिन यह एक दफ़ाई count होगा इसी दर expenses दो दफ़ाई शो हुए है एक दफ़ाई count होगा क्योंकि यह sub head और main head है तो यह 30,000 रुपए expenses शो और expenses में add कर दिया एक लाग 30,000 रुपए personal यह household expenses में ठीक है household expenses क्या होते है जो आपके खाने पर यह चोटी मोटी श्या की खिरीदारी पर यह कपन वगएरा पर सर्फ़ाप करते हैं ठीक है तो इसको आपने traveling वगएरा में नहीं पूरी mount डाल देनी traveling में अगर आप यह traveling करते हैं तो वही amount आपने डालनी जिसके ticket वेरा आपके पास मुझूद हो प्रूफ मुझूद हो आपके पास फिर ठीक है electricity में actual bills की amount डालें ठीक है इस तरह telephone में actual amount डालें लेकिन यह जो household expenses होते हैं यह personal expenses इसमें आप जितनी मर्ज़ी amount डालें यह question नहीं करती टेक्स्टाइब ल लाग डालें दो लाग डालें पांच लाग डालें साथ लाग डालें ठीक है इसका proof आप से नहीं हो मांगते तो इस वजह से मैंने direct लिया को यही का है कि इसी में amount मैंने एक लाग तीसजार डाल दी यह flexible जो point होते हैं जो जिनको छेड़ने से कोई issue नहीं होता है वो मैं तो यहां पे आपने डालें एक लाग तीसजार और यहां से calculate का button प्रेस किया तो यह हो गए total expenses एक लाग साथ हजार अब दोबारा है reconciliation of net assets यह मैंने open किया तो यह एक लाग साथ हजार यहां पे update हो गए unreconciled amount हो गई zero ठीक है unreconciled amount क्या हो गई zero तो यह एक method था जो मैंने आपको guide किया है basically इसको unreconciled amount है इसको zero करने का expenses के दिए दूसरा अगर देखना है तो वो मेरी दूसरी वीडियो देख लें how to adjust the unreconciled amount by increasing the cash balance in personal assets liabilities ठीक है